नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक चौरसिया और छत्तीसगढ़ से हमारे इस विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं आपको एक बात बता दूं, पांच राज्यों में चुनावी हलचल शुरू हो चुकी है। देखना यह महत्वपूर्ण होगा कि इन पांच राज्यों में जनता किसे विजय दिलाती है और किसके साथ विद्रोह करती है, यानी उसको उतना पसंद नहीं करती है। लेकिन इन पांच राज्यों में एक राज्य छत्तीसगढ़ भी है, जिसके मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने लिए एक अलग पहचान बनाई है और अलग ब्रांड भी। क्या है उनकी नई पहचान और नया ब्रांड, ये समझने की कोशिश करेंगे और कैसे उन्होंने छत्तीसगढ़ के आम जन को रोजगार से जोड़ा है, इसको भी जानेंगे। सबसे पहले भूपेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं, पांच साल बाद, पांच साल आपने जनता को, आपने जनता की सेवा की, पांच साल बाद जनता एक बार क्यों आपको फिर से मौका दे?
पाँच साल पहले हम लोगों को मौका दिया था इसलिए कि जनता के साथ मिलकर संघर्ष हम लोगों ने किया था, चाहे किसान हो, मजदूर हो, आदिवासी हो, युवा हो, महिला हो, सबके हितों के लिए हमने लड़ाई लड़ी थी। तो एक विश्वास हमने जीता था। और अब यह है कि इन पाँच वर्षों में जो हमने सब वर्गों से जो वादा किया था, कांग्रेस पार्टी ने जो बात कही थी, उसे हम लोगों ने पूरा किया। आज छत्तीसगढ़ के अर्थव्यवस्था में बड़ा बदलाव हुआ है, छत्तीसगढ़ के शिक्षा के क्षेत्र में बदलाव हुआ है, शिक्षा स्वास्थ्य क्षेत्र में बदलाव हुआ है, और सबसे बड़ी बात है संस्कृति, जो हमारी पहचान है। कोई क्षेत्र विशेष की अलग पहचान होती है, तो वो पहचान हमारी छत्तीसगढ़ की भी है। तो संस्कृति को लेकर हम लोगों ने बड़ा काम किया है। तो इस कारण से लोगों का विश्वास, एक भरोसा कांग्रेस सरकार पर बनी है, और इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि छत्तीसगढ़ में जनता हमें फिर से चुनेगी, अवसर देगी।
मैं आपसे एक बात जानना चाहता हूं, मैं आया था तो मैं ये भी सुन रहा था कि एक नारा लगा है, भूपेश है तो भरोसा है, लेकिन अब ये बदल गया है, कांग्रेस है तो भरोसा है, ऐसा क्यों?
देखिए, ये तो भूपेश है तो भरोसा है लोगों ने कहा, क्योंकि जब लॉकडाउन था, वैश्विक महामारी थी, उस समय लोगों ने कहा कि जब सबके घरों में हमने तीन महीने का राशन एक साथ पहुंचा दिया। जो छात्र थे उनकी पढ़ाई के लिए ऑनलाइन एग्ज़ाम कराना, जनरल प्रमोशन कराना, तो विश्व भरोसा बढ़ा। तब उन्होंने कहा भूपेश है तो भरोसा है। फिर किसान जब सब तरह से नाउम्मीद थे, पूरे देश में कहीं आर्थिक हलचल नहीं थी, सब कुछ बंद था, और उस समय किसानों के राजीव गांधी किसान न्याय योजना की पहली किस्त हमने दिया, तब उन्होंने कहा भूपेश है तो भरोसा है। लेकिन भूपेश की पहचान तो कांग्रेस से है, और इसलिए जब पार्टी की बात करेंगे तो फिर कांग्रेस पर भी भरोसा है।
ये दोनों पर्यायवाची, भूपेश है तो भरोसा है और कांग्रेस है तो भरोसा है।
पार्टी बहुत बड़ी है, मैं तो एक, उसका एक इकाई हूँ, एक हिस्सा हूँ, तो पहचान मेरी है तो कांग्रेस से है। तो यदि मैं कोई विश्वास अर्जित करता हूँ, भरोसा अर्जित करता हूँ, तो कांग्रेस की ताकत है।
एक बात और जानना चाहता हूं, लोग कह रहे हैं कि हाल ही में आपने कहा कि एक बार फिर मैं आया तो किसानों की कर्ज माफी कर दूंगा। अब मैं उसमें नहीं जाना चाहता कि इसमें कितने विवाद हुए, क्या-क्या आरोप प्रत्यारोप लगे, क्यों फिर दूसरी बार कर्ज माफी करने की जरूरत क्यों पड़ रही है bhupesh baghel को चुनाव जीतने के लिए?
देखिए, इसलिए है कि किसान छत्तीसगढ़ के एक फसल के भरोसे वो पूरा साल भर गुजारा करते हैं। हमने उसकी आर्थिक स्थिति में सुधार किया, अब उसको और आगे बढ़ाना है और ताकत देना है तो एक बार ऋण माफी और होना चाहिए। ये किसानों की भी डिमांड थी और मुझे भी लगा कि दो साल कोरोना के बीत-, बीता, सारी परेशानियां थी और उसके बाद अब, आ, उनको ये अवसर तो मिलना चाहिए किसानों को, इसलिए हमने ऋण माफी घोषणा की है।
लोग कहते हैं कि गलत इकोनॉमी है, ये गलत अर्थव्यवस्था है, बार-बार अगर किसानों को आप ऋण माफ करेंगे तो राज्य पे इसका बोझ बढ़ता जाएगा। आप इस क्रिटिसिज्म को कैसे लेते हैं?
देखिए, एक, एक तरफ केंद्र सरकार जब साढ़े चौदह लाख करोड़ रुपया उद्योगपति को माफ करती है तो कोई उंगली नहीं उठाता। यदि मैं लाखों किसान के हजारों करोड़ों में जब माफ़ करता हूँ, नौ हज़ार, दस हज़ार भी नहीं जाता, दस हज़ार करोड़ के आसपास माफ़ किया तो लोग उंगली उठाने लगे। अब साढ़े चौदह लाख करोड़ का माफ़ किए, किसी ने कोई बात नहीं कही। मैं तो कहता हूँ भारतीय जनता पार्टी के साथियों से कि मैं किसानों से कर्ज माफ़ किया उसमें मैं वोट मांग लेता हूँ, आप उद्योगपति ना ऋण माफ़ी किया तो आप उससे वोट मांग लीजिए, देख लीजिए किसमें मिलता वोट। और अर्थव्यवस्था किससे, एक अर्थव्यवस्था है जब सारी संपत्ति को कुछ चंद मुट्ठी भर उद्योगपति के हाथ में सौंप दो। दूसरी अर्थव्यवस्था है जो गरीब है, मजदूर है, किसान है, उसके खाते में पैसा डाल दो। तो वो एक इकोनॉमिक है जो गांव से चल के कस्बे और कस्बे से लेके तहसील और जिला तक पहुंचता है, उसके बाद बड़े शहरों में आता है। तो इस, इस दौर से जितने बार वो पैसा गुजरता है वहाँ वहाँ वो फिर इकोनॉमी को चेंज करते जाता है। तो गांव के अर्थव्यवस्था, मजदूरों का अर्थव्यवस्था, उसके बाद फिर जो छोटे व्यापारी हैं, फिर बड़े व्यापारी हैं, फिर उद्योग है, जब डिमांड बढ़ेगी तो उद्योग भी पहिया चलेगा। तो ये इकोनॉमिक, इस प्रकार की इकोनॉमी जो दुनिया के जो माने हुए जो अर्थ, अर्थशास्त्री हैं वो इस इकोनॉमी की बात करते हैं। यही बात राहुल गांधी भी कहते हैं और वो काम हमने कर दिया। हमारी अर्थव्यवस्था उन चंद गिने चुने राज्यों में से एक है जो सारे, चाहे आरबीआई के जो नाम से हैं या भारत सरकार के जो, अ, वित्त विभाग के जो गाइडलाइन है उसको हम, अ, फुलफिल करते हैं।
एक बात और, पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह इस कर्ज माफी के बारे में कहते हैं, लोग, कुछ लोग कह रहे हैं मास्टर स्ट्रोक है, उनका कहना है कि नहीं नहीं भाई ये मास्टर स्ट्रोक तो है ही नहीं, क्योंकि पुरानी कर्ज माफी जो है वो ही ठीक ढंग से नहीं हुई। इस क्रिटिसिज्म को आप कैसे लेते हैं?
देखिए, ये है कि जो किसान डिफॉल्टर थे, जो किसान जो अल्पकालीन ऋण लिए थे उसका हमने माफ़ किया, जो दीर्घकालीन लोन लिए थे उसका माफ़ हमने नहीं किया। ये बोलते दीर्घकालीन भी किए हैं, है ना, उसका भी माफ़ करो। हम, तो मैंने कहा भी जो किसान हमको समझे हैं, हम किसान की भाषा समझते हैं, हमारी बात किसान समझते हैं, आप कौन हो भाई, दाल भात में मुसलचंद।
तो आपकी बात तो समझ आएगी न, लोगों की बात समझते हैं न आपकी बात कोई दूसरे को समझ आ रही है। हमारी बात समझ रहे हैं, हम उसकी बात समझते हैं।
एक बात मैं बीजेपी की बड़ी इंटरेस्टिंग आपसे पूछूंगा, लेकिन अभी नहीं, अभी कुछ और मुद्दे हैं जिन पर मुझसे आप, आप, आपसे मुझे बात करनी है। मैंने आज एक पोस्टर देखा, आपने कहा कि हम गरीबों को अपना घर देंगे, फिर प्रधानमंत्री तो पहले से ही कर रहे हैं, तो आपने उनको नहीं आने दिया, आप खुद अपने नाम से घर बना रहे हैं, इसको आप कैसे देखते हैं?
हमने उसे उनका शेयर मांगे, साठ चालीस का रेशियो है प्रधानमंत्री आवास का, उन्होंने हमको नहीं दिया है। हम तीन हज़ार करोड़ रुपए पिछले बजट में रखे थे, उसके पहले सात सौ करोड़ रुपए रखे थे। और अभी आ, <clears throat> लोगों की डिमांड आई जब भेंट मुलाकात कार्यक्रम में गया था कि और लोग भी आवास मांग रहे हैं, तो मैंने कहा दो हज़ार ग्यारह के सर्वे में है आपका नाम? बोले नहीं, लेकिन हमको तो अभी आवास चाहिए, क्योंकि जब दो हज़ार ग्यारह में जब सर्वे हुआ था तो हम, हम परिवार से अलग हुए नहीं थे, तब हम तो छोटे थे, अब हमारी शादी हो गई, हमारे बच्चे हैं, हम माता पिता से अलग रह रहे हैं, अब हमको अलग मकान चाहिए। तो अब सर्वे कराने मैंने प्रधानमंत्री तत्काल चिट्ठी लिखा कि भाई इसको कम से कम दो हज़ार इक्कीस का जो जनगणना है उसको तत्काल कराइए, आर्थिक सर्वेक्षण उसको तत्काल कराइए, ताकि जो नए हितग्राही हैं, जो पात्र व्यक्ति हैं, उसको आवास मिल सके। नहीं किया तो एक अप्रैल को हमने कहा कि इसको आर्थिक सर्वेक्षण कराते हैं और पूरा आर्थिक सर्वेक्षण कराए। उसमें दो हज़ार ग्यारह का जो सर्वे है जिसमें छः लाख निन्यानवे हज़ार बचा था, उसका हमने पहले किस्त दिया। जो हमने आर्थिक सर्वेक्षण कराया उसमें सैंतालीस हज़ार ऐसे लोग थे जो, जो आवासहीन थे, बिल्कुल जिनके पास कोई घर नहीं है, उसको भी पहले किस्त दे दिया। अब जो हमने आर्थिक सर्वेक्षण कराया उसमें जो एक कमरे का जो मकान है या दो कमरे का मकान है, ऐसे पात्र व्यक्ति दस लाख लोग हैं। हमने कहा हम उसको भी देंगे, भारत सरकार अपना हिस्सा दे ना दे हम देंगे, क्योंकि वो बात करेंगे किसके, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के। हम आर्थिक सर्वेक्षण कब कराए? दो हज़ार तेईस में। तो हमारी बात को तो मानेंगे नहीं, अब हमारी सर्वे को मानेंगे क्या? नहीं मानेंगे, और वो कर नहीं रहे, तो हम अपने सर्वे के हिसाब से करेंगे। तो वो राशि यदि हम देंगे हंड्रेड परसेंट राज्य सरकार देगी। मैंने कहा भारत सरकार दे ना दे हम देंगे। अब भारत सरकार दे तो अच्छी बात, नहीं दे तो हम तो करेंगे।
लेकिन भारत सरकार कह रही है, चलिए आपने ये तो बना लिए, इसको मैं अलहदा रख देता हूं, लेकिन जो साढ़े साठ और चालीस वाली योजना है वो भी चालू कर दीजिए, उसमें क्या दिक्कत है?
तो साढ़े चालीस में तो वो सात लाख परिवार है ना, उसमें दे कहाँ रहे हैं? वही तो मैं कह रहा हूं।
मतलब आपका, आपको जो उनको शेयर देना है केंद्र सरकार को, वो नहीं दे रहे हैं।
हाँ, वो नहीं दे रहे हैं, नहीं दे रहे हैं, ये उल्टा आरोप लगाते हैं।
तो ये आपने कभी बीजेपी वालों से पूछा सभा में कि आपने पैसा क्यों नहीं दिया मुझे?
हाँ, तो लगातार मैं बोल रहा हूं, देना पैसा, पोर्टल ही बंद कर दिए, हम एंट्री किसमें करेंगे? मान लो राज्य सरकार यदि कोई मकान बना रही है और भारत सरकार पोर्टल बंद करके रखे, तो एंट्री कैसे होगी उसमें?
इस पे तो आप सुप्रीम कोर्ट चले जाते।
तो अभी अभी बात है, हम तो अभी पैसा दिए हैं, अब जरूरत पड़ी तो जाएंगे।
ठीक है, मैं आगे चलता हूँ। मैंने एक चीज देखी बघेल साहब, आपने गाय, गोबर, पशुधन इसको एक आम रोजगार से जोड़ा और जितने प्रोडक्ट्स हैं उनके लिए सी मार्ट जैसे अच्छे बाजार बनाए जो जो आपको दुनिया भर की इकोनॉमिक वेबसाइट्स पे भी देखने को जिनके प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। एक क्या विचार था और क्या इसने वाकई ग्राउंड पे काम करना शुरू किया इस स्कीम ने?
जी, इसके दो पहलू हैं। पहला तो ये कि आज पूरे देश में गाय के नाम से राजनीति होती है और जो आवारा पशु है उसके कारण से फसल बचाना मुश्किल हो गया है। उसके दो कारण हैं। एक तो इसे राजनीतिक लाभ लेने के लिए उसका उपयोग किया गया पूरे देश भर में। दूसरा कारण है कि यांत्रिकरण, यांत्रिकीकरण जो हुआ कि ट्रैक्टर आया, फिर ट्रैक्टर के बाद हार्वेस्टर है, बहुत सारी चीज़ और मशीनें आई, तो मशीन आने के कारण से बैल की उपयोगिता में उसमें बहुत कमी आ गई है। तो उस वो वो हो गया डेयरी पे वो भार बोझ बढ़ गया उसका। जो दूध उत्पादक मवेशी है उस पर ये जो अनुत्पादक जितने भी मवेशी हैं वो उस पर बोझ बन गया। तो डेयरी है वो लाभकारी नहीं रहा, अलाभकारी हो गया। और दूसरा ये राजनीति अलग। अब इसके कारण से हुआ कि फसल बचाना मुश्किल हो गया। तो इसको अर्थ से कैसे जोड़ें, तो इसमें फिर आया कि हम पुराने जो हमारे गौठान थे उसको पुनर्जीवित किया जाए, और हमने करीब साढ़े दस हज़ार गौठान बनाए भी, और उसमें डेढ़ लाख एकड़ ज़मीन आरक्षित भी कर ली। दूसरा काम ये है कि उसे गोबर खरीदना शुरू किया। गोबर तो दूध उत्पादक है, अनुत्पादक है, दोनों गोबर देंगे। तो गोबर खरीदी किया, फिर रेट तय किया, दो रुपये में गोबर और चार रुपये लीटर गौमूत्र। ये तय करने के बाद फिर उसका उपयोग क्या, तो उसको वर्मी कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट बना के खेतों में डालना, उसके कैसे रेट तय करना, वो सब चीज़ प्रक्रिया करके उसे बेचने की व्यवस्था, उसे कोऑपरेटिव से सेक्टर से जोड़ा। किसान के ही मवेशी है, किसान के ही मतलब मवेशी के गोबर है, और गोबर से वर्मी कंपोस्ट बन रहा, उसे खेत में जाना चाहिए। केवल वर्मी कंपोस्ट बना देने से ही लोग गौठान में नहीं जाएंगे। तो गौठान में और अन्य गतिविधि हमको संचालित करना है। उसमें जो लैंडलेस लोग हैं उसके लिए बाड़ी की व्यवस्था कर दो, शासकीय ज़मीन है थोड़ा सा पंप वगैरह व्यवस्था करो, बाड़ी बना दो। कुछ फिर दूसरे और व्यवस्था भी करो, उसमें सिलाई है, कढ़ाई है, मशरूम उत्पादन है, मछली पालन है, गौ पालन है, बकरी पालन है, ये सबको भी हमने उसमें जोड़ा। उसके कारण से करीब दो लाख महिलाएं इस काम में लगी। अब सवाल इस बात का कि जो उत्पादन करेंगे वो बिकेगा कहाँ? तो बेचने के लिए फिर हर जिले में, जिले मुख्यालय में सी मार्ट बनाया।
और सी मार्ट बना के वो सारी सामग्री को हमने उसमें बेचने की व्यवस्था कर दी। और सभी जहाँ जहाँ सी मार्ट बने हैं वो सब एक दूसरे से लिंक हैं। मान लो बस्तर का काजू चाहिए तो आप बस्तर, यदि आपको जसपुर का काजू चाहिए तो वो भी मिलेगा आपको, शहद आपको मरवाही के चाहिए कि बस्तर के चाहिए कि जसपुर के चाहिए, वो सारी चीज़ें आपको एक साथ मिलेगा। तो ऑनलाइन सब व्यवस्था हमने कर दी और बड़े जो फ्लिपकार्ट है, अमेजॉन है, उससे भी हमने जोड़ दिया। तो सारी चीज़ हैं, जितने भी उत्पादन करना है, चाहे वो गौठान से हो, चाहे हमारे जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस से उसको भी वैल्यू एडिशन कराए, तो वहाँ से जो चीज़ें आ रही है फॉरेस्ट से उसमें बेचने की व्यवस्था कर दी। तो एक तो लोगों को रोजगार मिला और दूसरा उसके लाभकारी मूल्य मिला। जो उत्पादक है उसको ये चिंता नहीं है कि बिकेगा कि नहीं बिकेगा, ऑर्डर आता है उतना उत्पादन कर देते हैं, जैसे उसका सामान बना वहाँ से उठाए उसके पहले उसके खाते में पैसा चला जाता है। तो उत्पादक को बेचने की चिंता नहीं है, ये व्यवस्था हमने कर दी। तो इसको और डेवलप करने की ज़रूरत है। अभी तो हम छत्तीसगढ़ में किए हैं, इसको पूरे देश में इसके और भी आउटलेट सेंटर वगैरह बनना चाहिए, जिससे हम हमारे जहाँ जो उत्पादन है वो सब जगह बिक सके। लेकिन कुछ कुछ उत्पादक उत्पाद उत्पाद वस्तु है उसकी डिमांड इतनी है, हम पूर्ति नहीं करवा रहे हैं। ऐसी भी वस्तु है जैसे तिखुर का सेक।
जैसे अच्छा,
तिखुर आपने सुना नहीं होगा, लेकिन तिखुर हमारे जो ये नगरी के जंगल हैं, कोंडा गांव के जंगल है, उसमें ये बिल्कुल जैसे ये हल्दी का पौधा होता है ना, उसी प्रकार से वो जंगलों के बीच में उगा रहता है। उसके जो कंद है उसे प्रोसेसिंग करते हैं। एक क्विंटल यदि आप उसका कंद लेंगे, वो प्रोसेस करेंगे तो पाँच किलो निकलता है। और पाँच किलो की जो तिखुर है वो इतना स्वादिष्ट मिठाई बनता है, और ख़ासकर जो उपवास रखते हैं उसके लिए बहुत ही गुणकारी है, वो लाभकारी है। अब उसका हमने सेक बनाया तो दूसरे देशों से डिमांड डिमांड आई, वियतनाम वगैरह भी से डिमांड आई, हम लोग वहाँ सप्लाई करते हैं, लेकिन यहाँ डिमांड होती तो उसको पूर्ति नहीं कर पा रहे हैं। तो उसके बाद उसकी खेती भी शुरू करवा रहे हैं जंगल में, और ज़्यादा उसको बढ़ाओ, उसको उत्पादन बढ़ाओ। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका हम लोग जो डिमांड है उसके हिसाब से हमको पूर्ति करनी है।
आपने योजनाएं तो कई चलाई, जैसे मैंने भी कहा, मैंने भी खुद प्रेस किया आपके सी मार्ट की योजना को बारे में, लेकिन मैं आपसे एक समझना चाहता हूं, आपके विरोधी आप पर यही आरोप लगाते हैं भाई इन सब में तो भ्रष्टाचार हुआ, अगर यहाँ ये नहीं तो फिर वो ये कहने लगते हैं कि गोबर योजना में भ्रष्टाचार हुआ, फिर वो ये कहने लगते हैं कि नहीं नहीं शराबबंदी इन्होंने कहा ही थी, शराबबंदी लागू नहीं की, शराब में भ्रष्टाचार हुआ। क्या कहना चाहेंगे इन आरोपों पर?
देखिए, भ्रष्टाचार का तो कोई विषय है ही नहीं। यदि सी मार्ट में कोई गौठान में या रीपा में कोई उत्पादन हो रहा है, सी मार्ट में बिक रहा है, उसमें क्या भ्रष्टाचार हो सकता है? गौठान की बात करें तो आरोप लगाते हैं तेरह सौ करोड़ का, तेरह सौ साठ करोड़ का घोटाला हो गया। अब जो गोबर है हर पंद्रह दिन में जो गोबर विक्रेता उसके खाते में ऑनलाइन पेमेंट होता है, उस खाते में बटन दबाओ उसके खाते में पैसा जाता है। और अभी तक के करीब एक, एक सौ पैंतीस लाख क्विंटल हमने गोबर खरीदा, मतलब उसके खाते में दो सौ सत्तर, दो सौ इकहत्तर करोड़ रुपया गया है। अब आरोप लगता है तेरह सौ साठ करोड़ का और गोबर हमने खरीदा है दो सौ इकहत्तर करोड़ का। कैसे संभव है दो सौ इकहत्तर करोड़ के गोबर में तेरह सौ करोड़ का घोटाला? शराब की बात करते हैं, शराब की नीति इनकी है, हम तो शराबबंदी करना चाहते थे, तो इसकी नीति उसको चलने दो क्योंकि हमको तो बंद करना है। लेकिन वो हो नहीं पाया। हो इसलिए नहीं पाया कि लॉकडाउन के समय देखा पूरे उससे बढ़िया वातावरण कुछ नहीं था शराबबंदी के लिए। पूरे देश की फैक्ट्रियां बंद थी, परिवहन बंद था, और ऐसे में सबसे अच्छा वातावरण तो ही था शराबबंदी का। सब अपने घरों में थे, दुकानें बंद थी। लेकिन देखे कि नकली शराब पी के, सैनिटाइजर पी के लोग मौत के मुंह में समा गए। तो मैं ऐसी कोई योजना शुरू नहीं करता, कर सकता जिससे लोगों की जान जाए। एक वातावरण बनाने की आवश्यकता थी और दो साल कोरोना में निकल गया, एक साल तो चुनाव निकल गया। मैं चाहता था कि वातावरण, सामाजिक वातावरण, क्योंकि सामाजिक बुराई है, और एक वातावरण बने ताकि हम शराबबंदी की दिशा में आगे बढ़ सकें, लेकिन हो नहीं पाया वो। और मैं ऐसी योजना शुरू नहीं कर सकता जिससे लोगों की जान जाए। मैं तो प्रधानमंत्री से कहूँगा कि आप तो गुजरात से आते हैं, चौदह साल वहाँ मुख्यमंत्री रहे, तीन कार काल वहाँ शराबबंदी पूरे देश में क्यों नहीं कर देते, तो हमारे छत्तीसगढ़ भी हो जाएगा। लेकिन अब इसमें हरा,
आप कम से कम छत्तीसगढ़ में करके शुरुआत तो करिए।
क्योंकि उसमें देखा कि ये लैंडलॉक स्टेट है, छह सात राज्यों से घिरा हुआ है, वो शराब दूसरे राज्यों से आराम से, अब वो हरियाणा का शराब का ट्रक यहाँ रायपुर में पकड़ा गया, धार मध्य प्रदेश के जो शराब के ट्रक है वो कवर्धा में पकड़ा गया। तो ये तो सब जगह से खुला हुआ है, सब जगह से आना है। ये बंद भी कर दें तो बंद होगा नहीं जब तक कि सामाजिक जागरूकता नहीं होगी। तो वो परिस्थिति, हम शराबबंदी से पीछे नहीं है, पीछे नहीं हटे हैं। जब भी अनुकूल वातावरण होगा हम करेंगे। लेकिन अब इसमें आरोप लगा दिए कि शराब घोटाला हुआ, इक्कीस सौ अड़सठ करोड़ का घोटाला, बहुत है।
पढ़ा था मैंने वो फिगर, पढ़ा था मैंने वो फिगर, मेंशन नहीं किया।
हाँ हाँ, मैं तो बता रहा हूं आपको, आपने केवल थोड़ा संकेत दे दिया, मैं पूरा कर देता हूं।
जी जी जी।
अब इक्कीस सौ अड़सठ करोड़ का घोटाला हुआ, तीन साल से आईटी और ईडी जांच कर रही, दो हज़ार बीस से मामला हुआ, आईटी वालों वाले कोई मामला बनता नहीं, फिर ईडी वाले घुस गए, ईडी वाले पूरा ताकत लगा लिए और जितने लोगों की गिरफ्तार किए, जितने खिलाफ कार्रवाई किए, उसमें वर्तमान जो संपत्ति है, दो हज़ार अठारह के पहले एक संपत्ति है, जो उसके पैतृक संपत्ति, चल अचल संपत्ति, सबको जोड़ लिए तो हुआ दो सौ करोड़।
अब इसमें मेरा उल्टा आरोप है इन पे, क्योंकि आरोप लगाते हैं कि नकली होलोग्राम से ये शराब निकला है। तो नकली होलोग्राम कहाँ से निकलेगा? फैक्ट्री से। अब फैक्ट्री में जब निकलेगा तो इसका मतलब है कि फैक्ट्री मालिक के बिना सहमति के होगा नहीं, ठीक है। तो फैक्ट्री मालिक के घर में छापा डाले आप, उनके यहाँ करोड़ों रुपए की ज्वेलरी पकड़ी गई, उसको आपने जब्त नहीं किया, उसके बैंक खाते सीज नहीं किए, उसके चल चल संपत्ति जब्त नहीं किए और उनको गिरफ्तार भी नहीं किए। तो क्या लेन देन हुआ भाई आपके साथ जो उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई? मेरा आरोप ये लेन देन हुआ है, इसका से गिरफ्तारी नहीं हुई। नहीं, फर्स्ट पॉइंट तो वही है जहां से नकली होलोग्राम लगता है। और दूसरी बात यह है, IT वालों ने कहा इसमें कोई केस बनता नहीं। दूसरी बात यह है कि सीएजी ने, केग ने, भारत सरकार ने यहाँ जांच करवाई, दो साल जांच कराई, सारे फैक्ट्री में गए, हर एक जिले में गए और उन्होंने कहा इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, ये सर्टिफिकेट उनके द्वारा। अब ये कहते हैं कि गड़बड़ी हुई, अब ये कहते हैं कि इक्कीस सौ साठ करोड़ का है, ये बोलते हैं राजस्व खानी को राज्य के राजस्व में। तो रमन सिंह के समय में तीन हजार नौ सौ करोड़ रुपये का राजस्व आता था शराब से, और हमारे समय में लगभग छप्पन सौ या छः हजार करोड़ के आसपास है, मतलब डेढ़ गुना ज़्यादा। तो यदि गड़बड़ हुआ है तो उसके शासनकाल से हमें डेढ़ गुना ज़्यादा हमारे राजस्व में हुआ। अब ईडी आरोप लगाती है कि राजस्व में, राज्य के राजस्व में हानि हुई है, तो पहले तो रमन सिंह को पकड़ लो भाई। जब हम छह हजार करोड़ का बेच रहे हैं, है ना, ना दुकानें बढ़ाई ना कुछ हुआ, बल्कि दुकानें घटी, उसके बाद छह हजार करोड़ के बेच दिए और तुम चार उनचालीस सौ करोड़ के बेच रहे थे, मतलब गड़बड़ आप कर रहे थे। तो पहले कार्रवाई उन पर होनी चाहिए। और अब तीसरी बात, अंतिम बात करना चाहता हूं। अब ईडी ने अपनी, IT ने अपनी जांच में कहा कुछ नहीं, ईडी अब घूम घूम के थक गई है, अब वो हाई कोर्ट में एप्लीकेशन दिया है, इसको अब सीबीआई इस जांच को सौंपा जाए। मैं इसे और आगे बढ़ता हूं कि आप इंटरपोल को दे दें, क्योंकि अब जब राज देश की जो बड़ी बड़ी एजेंसी जांच नहीं कर पा रही है तो इंटरपोल को दे देना चाहिए।
ये आप मजाक में बोल रहे हैं, क्योंकि इंटरपोल तो हमारे मामले की जांच करेगी नहीं, ये डोमेस्टिक मसला है।
नहीं, तो अब ईडी से बड़ा कुछ हो सकता है जिसके पास मतलब असीमित अधिकार है आपके पास, है ना। आर्थिक मामलों की IT उससे बड़ा कोई एजेंसी नहीं है। अब उसके बाद सीबीआई क्या करेगी उसमें? मतलब आपका आपका आपकी मंशा क्या है? आपको राज्य सरकार में बैठे, राज्य सरकार को अस्थिर करो और राज्य के लोगों को परेशान करो।
ठीक, आगे चलते हैं, ये मुद्दा हो गया।
हाँ,
अगला मुद्दा है bhupesh baghel brand of Hindutva. आपने पूरा राम पथ गमन, वन पथ गमन पूरा भाग बना दिया है, जिस रास्ते से भगवान श्री राम वन के लिए गए वो पूरा रास्ता आपने बना दिया है। माता कौशल्या का मंदिर बना दिया है, कई जगह पे भगवान राम की मूर्तियां लगा दी है। और हम ये सुन रहे हैं कि 22 जनवरी को राम जन्मभूमि का मंदिर अयोध्या में भगवान प्रधानमंत्री जी वहाँ पे शिलान्यास करने जा रहे हैं या प्राण प्रतिष्ठा करने जा रहे हैं, और उसके आसपास आप ये राम वन पथ गमन प्रश्न पथ भी शुरू कर सकते हैं। तो ये क्या bhupesh baghel brand of Hindutva है, कांग्रेस ब्रांड ऑफ हिंदुत्व है?
मैं तो छत्तीसगढ़ के संस्कृति को बढ़ावा दे रहा हूँ। जो प्राचीन मान्यताएं हैं हमारी संस्कृति में, हमारी जनजीवन में जो रचा बसा है, उसको देश और दुनिया के सामने रखा हूँ। ये हमारी कोशिश है। चाहे राम गमन पर्यटन परिपथ की बात करो, चाहे यहाँ कबीर के कबीर सरोवर बनाने की बात करो, क्योंकि यहाँ बड़ी बड़ी संख्या में हमारे कबीरपंथी लोग रहते हैं, बहुत बड़ी संख्या में हमारे 31 परसेंट से अधिक आदिवासी रहते हैं, उनके आदि संस्कृति है। तो उसके जो आस्था के केंद्र हैं, चाहे देवगुड़ी हो, पेनगुड़ी हो, माता गुड़ी हो, ठाकुर देव हो, उसके निर्माण के बाद हजारों की संख्या में, केवल रावण गमन पर्यटन पथ पर नहीं बनाया है, ये भी हमने बनाया है। और गोटुल के बारे में कई देश विदेश में बड़ी चर्चा हुई बस्तर के, हम उसको भी बना रहे हैं। और उसके साथ साथ आदिवासी नृत्य महोत्सव पूरी दुनिया में कहीं नहीं हुआ, केवल छत्तीसगढ़ में लगातार तीन साल, बीस साल होता तो क्योंकि आचार संहिता लगा एक नवंबर से, नहीं तो हम तो उसी में कराते। तो पूरे दुनिया में कहीं नहीं हुआ है आदिवासी नृत्य महोत्सव, हमने कराया। सत्ताईस देश के लोग आए। संख्या इसलिए कम हो गई कि वो लोग चाहते थे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा और देश के लोग आना चाहते थे, लेकिन हमने कहा हमारे देश के कलाकार का, प्रदेश के कलाकारों को मौका नहीं मिलेगा, तो हमने वो भी कहा। हम रामायण महोत्सव भी करा रहे हैं। हम यहाँ चूँकि सतनाम पंथ के मानने वाले बहुत हैं, गुरु घासीदास जी के तो तपोभूमि है, तो हमने उसके जो प्रतीक है जैत खाम, उसको मॉडल जैत खाम हर ब्लॉक में बना रहे हैं। तो जो यहाँ के जो कुछ भी है, जो इतिहास से जुड़ा है, संस्कृति से जुड़ा हुआ है, उसको सब देश और दुनिया के सामने लाना है। नहीं तो ये तो ये है कि छत्तीसगढ़ आओ तो नक्सली एयरपोर्ट में पकड़ लेंगे, रेलवे स्टेशन उतरो पकड़ लेंगे, धरदा पहुंचेंगे। ये पहचान बना कर रखा था रमन सिंह जी ने, भारतीय जनता पार्टी। अब वो पहचान बदली कि हाँ छत्तीसगढ़ में ये भी है।
तो मतलब आप इसको bhupesh baghel brand of Hindutva नहीं कहेंगे?
नहीं है, ये तो हमारी छत्तीसगढ़ की संस्कृति है जिसको हमने सबके सामने लाया और सब लोग गर्वान्वित महसूस कर रहे हैं। जो हमारे छत्तीसगढ़ के जो तीज त्यौहार है, जो हरेली है, तीजा है, छेरछेरा पुन्नी है, कर्मा जयंती है, हम तो छठ पूजा के भी कर यहाँ बड़े बड़े संख्या में उत्तर भारतीय लोग भी रहते हैं। तो अभी अब दीपावली के बाद छठ पूजा आएगा, मतलब बिहार के बाद ये छठ पूजा में कहीं छुट्टी तो छत्तीसगढ़ में है, हमने पहले दिया, मतलब बिहार के बाद दिया।
लेकिन उसका भी हम सम्मान करते हैं। छठ पूर्व छठ पूजा के दिन बढ़िया उसके अवकाश घोषित हमने किया। तो जो कुछ भी छत्तीसगढ़ में है वो सबको सामने लाए।
अब एक बड़ा राजनीतिक आरोप जो आप पे अमित शाह जी ने लगाया, मैं नाम लेके कह रहा हूं, उन्होंने कहा कि वहां पर जो एक गुनेश्वर साहू की हत्या हुई थी, उस उन्होंने कहा कि ये तो मुस्लिम तुष्टिकरण के लिए bhupesh baghel जी ने मॉब लिंचिंग कराई है साहू की और उनके पिताजी को टिकट दिया।
हाँ। हाँ।
तो क्या ऐसा कुछ हुआ था वहां पर?
देखिए, दो बच्चों का झगड़ा, दो बच्चों का झगड़ा हुआ, उस दिन जमारा विसर्जन हुआ था, वहाँ इकट्ठा थे और उस दो बच्चों के झगड़े में थोड़ा बढ़ गया और झगड़ा बढ़ते बढ़ते ये बड़े बुजुर्गों तक आया और हत्या हो गई। अब सरकार की क्या जिम्मेदारी? सरकार की जिम्मेदारी जो हत्यारे हैं उसके खिलाफ कार्रवाई करो, चाहे पक्ष कोई भी हो। कि गिरफ्तारी हुई, उसके चालान प्रस्तुत हो गया, उसमें कार्रवाई जेल, जेल के अंदर डाल दिया गया। तो सरकार की जो भूमिका है वो तो हमने निर्वहन किया, लेकिन अब इनको तो कुछ आता नहीं है, केवल धर्मांतरण और सांप्रदायिकता, इसमें इसकी मास्टरी है, उसमें पीएचडी उन्होंने किया है। तो हर मामले को उस प्रकार से ट्विस्ट करने की कोशिश करते हैं। कवर्धा वाले मामले में भी बहुत झंडा चढ़ाने उतारने के में झगड़ा हुआ, दो लड़कों के बीच का, वो झंडा उतार दिया, तत्काल दूसरे झंडा, दूसरा झंडा चढ़ा दिया गया। बड़ा मुद्दा बनाने की कोशिश की, उसमें जो जो गड़बड़ की सब गिरफ्तारियां होगी। अब उस समय नगर निगम के चुनाव थे, ये बीरगांव के, भिलाई के, भिलाई चरौदा के, रिसाली के, इसको खूब हल्ला किए, यहाँ तुष्टिकरण किया जा रहा है, लेकिन मुंह के खाए वहाँ, और इस समय भी मुंह खाएंगे।
ठीक है, एक बात और आपसे जानना चाहता हूं, एक मुद्दा है पीएससी घोटाला, जिसको लेकर प्रधानमंत्री जी बोल रहे हैं कि इसकी तो सीबीआई से जांच होगी, क्या कहना चाहेंगे इस घोटाले के बारे में?
जी। भाई ये है कि मैं भारतीय जनता पार्टी के मित्रों से कहा, यदि पीएससी में कोई गड़बड़ी है तो मुझे बताएं, मैं जांच कराऊंगा। आज तक मुझे दे नहीं पाए। उन्होंने कहा अधिकारियों के बच्चे उसमें पास हुए हैं, तो वो कोर्ट में चले गए। ननकी राम कंवर भारतीय जनता पार्टी के नेता, कोर्ट यदि आदेश दे दे कि भाई अधिकारियों के बच्चे पीएससी में भाग नहीं ले सकते, वो आदेश करते हम बंद करवा देंगे। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में पीएससी के घोटाले हुए, उसमें मेरिट आर्डर में गड़बड़ी हुई। हाई कोर्ट ने जो पीएससी के परीक्षा के खिलाफ में आदेश पारित किया, रमन सिंह जी क्या कार्रवाई की है 2008 में, उसके अगेंस्ट में सुप्रीम कोर्ट क्यों गए?
गलत हुआ था, इसमें मुझे बता दे कोई गलत है, मैं कार्रवाई करने के तैयार हूँ। मैं प्रधानमंत्री जी को कहना चाहता हूँ, इसमें कोई गड़बड़ी हो, केवल भारतीय जनता पार्टी के यहाँ के लोग कुछ भी आपको लिख के दे देते हैं, आप बोलते हैं, ये प्रधानमंत्री के पद की गरिमा के विपरीत है। आपके पास कोई शिकायत है तो दीजिए, हम जांच कराएंगे।
अच्छा, एक बात बताइए आप, मैं जानता हूं कि bhupesh baghel जी राजनीति सोते भी हैं, ओढ़ते भी हैं और बिछाते भी हैं, मतलब आप खांटी राजनीतिज्ञ हैं, जिसको, जिसको बोलते हैं ना गांव की भाषा में। अब मैं आपसे जानना चाहता हूं, आपको क्या लगता है रमन सिंह जी को पाँच साल बीजेपी ने भाव क्यों नहीं दिया? जरा इसके बारे में भी थोड़ा खुलासा करिए, बताइए आपका कैलकुलेशन क्या कहता है बीजेपी वालों का।
रमन सिंह जी की भारतीय जनता पार्टी में बड़ी गहरी पैठ है। वो अपने हिसाब से प्रदेश अध्यक्ष बनाते हैं, अपने हिसाब से नेता प्रतिपक्ष बनाते हैं। और अभी उन्होंने बता दिया कि पुरंदेश्वरी जी से लेकर ओम माथुर जी तक क्या है। और अमित शाह जी यहाँ डेरा डाले, रात रात रुके, तीन तीन रात रुके यहाँ, लेकिन टिकट जो बटी है उसमें रमन सिंह की ही चली है। भारतीय जनता पार्टी में इतनी गहरी पैठ है, लेकिन उसको कितना नकारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके हिसाब से नेता प्रतिपक्ष अध्यक्ष बनते हैं। कोशिश कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व उसको नेपथ्य में डालें, लेकिन नहीं हटा पा रहे हैं। उसका कारण भी है क्योंकि उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी ना अमन सिंह आजकल अडानी जी की सेवा में है, और अडानी जी की बात विश्वगुरु कैसे टाल सकते हैं? बात ये है तो पकड़।
ये तो दोनों आपने मिक्स कर दिया, राजनीति और आरोप।
लेकिन रमन सिंह जी अपने आखिरी खंदक की लड़ाई लड़ रहे हैं।
चलिए मैं आगे चलता हूं, अभी मेरे पास दो तीन मुद्दे और हैं। <laughs> मुझे बताइए कि लाडली लक्ष्मी योजना काफी सक्सेसफुल हो रही है मध्य प्रदेश में, लोग कह रहे हैं उससे वोट भी मिलेंगे शिवराज जी को। क्या कोई लाडली बहना योजना आप भी, लाडली बहना माफ कीजिए, लक्ष्मी तो छोटे बच्चों की, लाडली बहना योजना पैसे दे रहे हो हजार रुपए, फिर तीन हजार रुपए देंगे, ऐसी कोई योजना bhupesh baghel शुरू करने वाले हैं?
मध्य प्रदेश में इतने साल हो गए अमित इसको मामा को, कभी उन्होंने सोचा नहीं। अब दो महीना चुनाव के है, सारे सर्वे और सारे जो आ, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं वो बता रहे हैं कि मामा जी के जाने का समय आ गया, तो उन्होंने आखिरी कार्ड के सीधा पैसा ट्रांसफ़र कर दो। तो वो जानते हैं कि ये चुनाव तक के लिए है, वो इसलिए वो योजना कारगर नहीं होगी, चुनाव होते ही समाप्त हो जाएगा। चुनाव खत्म हुआ है, योजना समाप्त।
तो आपकी ऐसी कोई योजना लागू करने की?
वो क्या होगा क्या नहीं, वो घोषणा पत्र समिति वाले जाने। मैं अभी कैसे बोलूँ?
नहीं, घोषणा पत्र से पहले घोषणाएं तो हो रही है ना मुख्यमंत्री जी।
हाँ, अभी सोलह सत्रह घोषणा तो हो चुकी है, गारंटी हमने दिया है, राहुल जी ने, प्रियंका जी ने, सबने दिया है। अभी आज ही सात गारंटी हमने दी।
अच्छा, मैं जानता हूं bhupesh baghel नेता के तौर पे तो हर कोई जानता है, लेकिन व्यक्ति के तौर पर क्या अच्छा लगता है bhupesh baghel को?
मुझे?
पढ़ना, लिखना, नाचना, गाना या कुछ नई चीज, अपने हॉबीज के बारे में कुछ बताइए।
भाई मैं तो गांव में पला बड़ा हूँ, खेतों में भी अकेले रहो तो बहुत अच्छा लगता है, न-, नाला के किनारे घूमते रहो वो भी अच्छा लगता है। दूसरा, कुछ पुस्तक अगर खाली समय है, आपके खेती का काम समाप्त हो गया तो, तो बढ़िया से कुछ पुस्तक पढ़ लो, उपन्यास पढ़ लो, कुछ, आ, सत्संग भी कर लो, मित्रों के साथ गप्पेबाजी भी कर लो, अड्डेबाजी भी कर लो, वो भी अच्छा लगता है। मित्रों के साथ रहना सबसे अच्छा लगता है क्योंकि उसमें कोई तनाव होता नहीं है, है ना।
तो अभी अड्डेबाजी हो पाती है कि नहीं हो पाती है?
बैठते हैं जहाँ मौका मिलता है, चार दोस्त मिल गए,
और किसी की तो थोड़ी बुराई उराई कोई दूसरे दोस्त की जो आज नहीं बैठा हुआ उसकी बुराई कर ली।
वो सब कुछ चलता है ना इस बीच में, हंसी मजाक सब चलते रहता है, तो उसमें उम्र का भान नहीं होता। जब सब, सब दोस्त रहोगे, वो तो जब बच्चे दिखते हैं ना तब पता चलता है कि अपन बुढ़े हो गए,
नहीं, नहीं, आप तो माशाल्लाह जवान है, कहाँ बुड्ढे बोल रहे हैं अपने आप।
लेकिन जब अपने उम्र के मिलते हैं तो उस समय तो सब जवान होते हैं।
अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ, फिल्में विल्में देखते हैं आप?
बहुत पहले देखता था, खूब देखता था, और डांट भी खूब खाया।
कौन सी देखिए, कौन से, कौन से, किस फिल्म के लिए आपको सबसे ज्यादा डांट पड़ी, आज ये बताइए आप।
नहीं किस फिल्म में नहीं, लेकिन फिल्म देखने के नाम से पिताजी की डांट खूब पड़ी है ना। जब भी रायपुर आता था काम के सिलसिले में, तो मान लो ट्रैक्टर या मोटर पंप बनाने दे दिए, अब वो बनेगा तो समय लगता है, उस बीच में जो समय मिला मैकेनिक से बात हो गई, तो उसके बाद फिर क्या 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 करोगे रायपुर में, तो पिक्चर चल दो।
तब कौन कौन से सिनेमा हॉल थे, कुछ बताइए पुराने रायपुर के बारे में।
यहाँ तो बहुत सारे सिनेमा हॉल थे, आनंद टाकीज भी था, प्रभात टाकीज था, बाबूलाल भी, शारदा, बहुत सारी टाकीजें थी। लेकिन बाद में अब फिर माल हो गए, माल में फिर दूसरे और सब आ गए।
नहीं नहीं, तो मुझे बताइए कौन सी पहली फिल्म आपको याद है और कौन सी अब तक की सबसे यादगार फिल्म आपने देखी है रायपुर में उन दिनों में?
मैं, मैं बहुत छोटा था तो मैंने उपकार पिक्चर देखी थी, उपकार पिक्चर देखी थी मनोज कुमार के।
उपकार, मनोज कुमार,
तब ये शारदा टाकीज में लगा था और उसमें आ, इसकी जाली आ, गेट जो जहाँ टिकट है ना काउंटर होता है, उसमें लोहे की जाली लगी हुई थी।
काउंटर होता है,
<clears throat> सबसे छोटा मैं था, बड़े भाई लोगों के साथ आया हुआ था। अब ये था कि भीड़ इतनी थी कि कोई जा नहीं सकता था, पता चल गया था कि अब लिमिटेड टिकट बची है। तो उन्होंने, मेरे भैया ने जेब में मेरे पैसे डाले और बोले ऊपर से ऐसे लटकते चल दो, है ना। बोले ठीक है। तो ऊपर से लटकते हुए, है ना, पैर पैर भी फंसाया, हाथ भी फंसाया, लटकते हुए किसी के सिर वगैरह मत लगे, और गया और काउंटर के पास कूद गया। अब जो पहले जो जाएगा उसी टिकट मिलेगी। आ, सात आठ लोग थे, टिकट लिए, उसके बाद बढ़िया पिक्चर देखे।
तो अच्छा मुझे बताइए, इसके उपकार के अलावा कौन सी फिल्म, कौन सा गाना आपको याद है, कौन सी आपकी सबसे फेवरेट फिल्म उस जमाने की? मुझे पता है आजकल तो आप क्या देख पाते होंगे।
अब तो बहुत कम देख पाते हैं, समय भी नहीं मिलता। <clears throat> देखो बहुत सारी पिक्चरें हैं, बहुत सारे, मतलब उस, उस दौर में आप कहेंगे तो दिलीप कुमार है, देवानंद है, है ना, राज कपूर है, फिर बाद में राजेंद्र कुमार भी आ गए, है ना, और उसके बाद जितेंद्र, धर्मेंद्र, अमिताभ, सबकी पिक्चर हमने बहुत देखी।
शाहरुख की बात नहीं कर रहे हो?
शाहरुख के बाद में हम लोग जब पिक्चर देखना कम हुआ तब शाहरुख और इन लोगों का दौर आया, नहीं तो हम लोगों के दौर में तो जो हीरो का नाम लिया वही लोग थे।
हाँ, कोई गाना जो आपको ऑल टाइम फेवरेट?
अभी गाना होना मत गवाना, बहुत गला खराब।
नहीं नहीं, मैं तो ऑल टाइम फेवरेट गाने के बोल सुन रहा हूं, मैं गवा थोड़ी रहा हूं आपसे।
अच्छा, गाने बहुत अच्छे, उपकार के बहुत बड़े बड़े गाने हैं। उपकार के भी गाने कहेंगे या आ, इसमें अमिताभ बच्चन के जो पिक्चर है <clears throat> जो राखी के साथ था, क्या कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है, हाँ वो भी पिक्चर सिलसिला के गाने हैं, वो भी अच्छे हैं।
कभी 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 मेरे दिल में ख्याल, मतलब हमसे आप रोमांटिक हैं बिल्कुल।
और उसके बाद शशि कपूर के चोर मचाए शोर, उसके गाना है ना, घुंघरू घुंघरू की तरह बजता रहा हूँ मैं, बहुत सारे गाने, फिल्मी गाने।
कोई ऐसा गाना जो आपको जब आप पॉलिटिक्स में आए तो आपको लगे कि हाँ ये गाना है जो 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 काम मैं एज ए पॉलिटिशियन करना चाहता हूँ, एज ए सोशल वर्कर करना चाहता हूँ, उसको आगे बढ़ाता है, ऐसा कोई दिमाग में गाना, गीत, भजन?
<laughs> नहीं, अब इतना डिटेल में मत जाइए, कहाँ फ्लैशबैक में ले जा रहे हैं आप, इतनी यादें।
चलिए,
अब, अब राजनीतिक भाग दौड़ के बीच में आप एकदम फ्लैशबैक में ले जा रहे हैं, तीस साल चालीस साल पुरानी बात।
तभी तो मालूम पड़ेगा ना कि आदमी कितना जीवट है। पर आपने गिना दिए बहुत सारे गिना दिए, और एक से एक से एक गाना, घुंघरू की तरह बजता रहा हूं मैं, बहुत ही शानदार गीत था। और मेरी आपको शुभकामनाएं, आप चुनाव लड़ें, बहुत अच्छे से लड़ें और छत्तीसगढ़ की जनता के लिए हमेशा हमेशा काम करते रहें। बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे bhupesh baghel, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री। कई सारे सवाल थे, कई सारे जवाब भी दिए। अब देखना ये दिलचस्प हो जाता है कि छत्तीसगढ़ की जनता किसके साथ, किसको विजयी दिलाती है और किसके साथ विद्रोह करती है।
ZEE NEWS.